Hello, good morning students, welcome back to my class. Students, आज हम लोग चैप्टर सिक्स कुकिंग फूड इसका थर्ड पैराग्राफ पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में बेटा हम लोग इसका फर्स्ट और सेकंड पैराग्राफ पढ़ चुके हैं, तो आइए शुरू करते हैं। चलिए, food that we cook before eating. बेटा ऐसे फूड आइटम्स जिन्हें हम खाने के पहले कुक करते हैं, उनको पक यानी ऐसे फूड आइटम्स जिनको हम पका कर खाते हैं। तो यहाँ पे है most of the food we eat are cooked. यहाँ पर ऐसे बहुत सारे फूड आइटम्स हैं जिनको हम पका कर खाते हैं, ठीक है। Cooking makes the food soft, tasty and also easy for chewing and digesting. बेटा ये जो फूड आइटम्स होते हैं उनको पका कर खाना, उनको पका कर खाने से फूड जो है सॉफ्ट हो जाता है, टेस्टी हो जाता है और जो है चबाने और पचाने के लिए भी, यानी बेटा हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो उनको अच्छे से डाइजेस्ट कर सकता है और हम भोजन को अच्छे से च्यू कर सकते हैं, अच्छे से चबा सकते हैं। Cooking also kills many germs present in food that might be harmful for our body. बेटा भोजन को पका कर खाने से क्या होता है कि उस भोजन में उपस्थित, जो भोजन में जो भी जर्म्स वगैरह उपस्थित रहते हैं तो वो मर जाते हैं, ठीक है। तो जो जर्म्स होते हैं उनका क्या काम होता है बेटा, वो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं। तो भोजन को पका कर खाने से वो जर्म्स मर जाते हैं और हम हेल्दी एंड फिट रहते हैं। Plant food like cereals, pulses, vegetables like potato, pumpkin, brinjal etcetera and animal food like meat, fish etcetera need to be cooked well before eating. देखो बेटा यहाँ पर जो प्लांट फूड, ऐसे फूड जो हम प्लांट से प्राप्त करते हैं जैसे अनाज, दालें और वेजिटेबल्स जैसे आलू, पंपकिन, ठीक है, और ये ब्रिंजल, ब्रिंजल का मतलब बैगन, ये सारे जो सब्जियां हैं और एनिमल फूड, ऐसे फूड्स जिन्हें हम एनिमल्स से प्राप्त करते हैं जैसे मीट, फिश, ये सारी चीज़ें जो है वो पका कर खानी चाहिए, ठीक है। तो फैक्ट टू नो के बारे में बात करते हैं बेटा। देखो, cooked food are soft, tasty and easy to digest.
कुक्ड फूड जो होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं, मुलायम हो जाते हैं, टेस्टी हो जाते हैं और पचाने में आसान हो जाते हैं। They are also free from many diseases causing germs. तो बेटा और इस तरह से जो भोजन में जर्म्स होते हैं वो भी मर जाते हैं, ठीक। तो वेरियस मेथड्स ऑफ कुकिंग, बेटा यहाँ पर पकाने की, भोजन को पकाने की कई विधियाँ हैं, कई मेथड्स दिए गए हैं, उनके बारे में बात करते हैं। Various methods like frying, steaming, boiling, baking, grilling, roasting etcetera are used to cook food. देखो कई तरह के मेथड्स हैं भोजन को पकाने के, जैसे फ्राई करना, स्टीमिंग करना, बॉइलिंग करना यानी उबालना, बेकिंग, बेकिंग करना, ग्रिलिंग करना, रोस्टिंग करना, ये सारे जो, ये सारे मेथड्स हैं भोजन को पकाने के, ठीक है। तो let's know more about them one by one. आइए हम लोग उनके बारे में और अधिक पढ़ते हैं एक एक करके, ठीक है। एक एक करके हम उनके बारे में और पढ़ते हैं। जैसे पहला है आपका boiling. Boiling is the process of cooking food in hot water. तो बेटा बॉइलिंग जो है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम फूड को, ठीक है, गर्म पानी में कुक करते हैं, गर्म पानी में पकाते हैं। जैसे rice, pulses, meat, fish, eggs and some vegetables are cooked by this method. और बेटा बॉइलिंग मेथड में राइस हो गया, पल्सेस, दाल और मीट, फिश, एग्स और सम वेजिटेबल्स यानी कुछ सब्जियां जो है वो पानी में बॉयल करके पकाई जाती हैं, ठीक है। आगे देखिए, beside making the food soft, boiling also kills the germs present in the food. और बेटा देखो, भोजन को मुलायम बनाने के अलावा भी जो बॉइलिंग होती है, जो जिसे हम उबालना कहते हैं बेटा, बॉयल करना, तो ये जो है भोजन में उपस्थित जर्म्स को यानी कीटाणुओं को मार देती है, ठीक है। और भोजन को उबालने से, जैसे हम दूध को उबाल देते हैं तो इससे क्या होता है, दूध लंबे समय तक बना रहता है। अगर हम नहीं उबालेंगे दूध को, दूध को बॉयल नहीं करेंगे तो दूध फट जाता है, आप लोग जानते होंगे, ठीक है ना। तो आगे चलते हैं स्टीमिंग पे। Steaming is the process of cooking food in a pressure cooker or steamer using steam. Steaming जो होता है बेटा एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम कुक को, फ़ूड को, फ़ूड आइटम्स को कुक करते हैं प्रेशर कुकर या स्टीमर की सहायता से, ठीक है। जैसे बेटा इडली, डोसा, सॉरी इडली, ढोकला, मोमोज, ये सारी जो फ़ूड आइटम्स हैं ये स्टीमिंग द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है, स्टीमिंग से पकाए जाते हैं। तो बेटा आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। फ्राइंग, डीप फ्राइंग और ग्रिलिंग, रोस्टिंग, इन सब के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Wish you all the best, thank you.